कांगडा केंद्रिय सहकारी बैंक के अध्यक्ष राजी भारद्वाज ने धरमचाला में पत्रकारवारता को संबोधित करते हुए कहा कि 2018 से पहले घाटे में चल रहे बैंक को लाब की स्थिती में पहुंचाया गया है जिसके पीछे का कारण बैंक के उगभोगताओं का विश्वास इस बैंक के प्रती मजबूत होना है उन्होंने कहा कि अगली वित्य स्थिती विवरन 2022-23 में हमारा टार्गेट 100 करोड से उपर जाने का है राजी भारद्वाज ने आगे कहा कि अगले वर्ष बैंक अपने 103 वर्ष पूरे कर लेगा तथा बैंक के लाब को भी 103 तक पहुंचाया जाएगा इस लक्षे के साथ हम आगे कारे करेंगे उन्होंने कहा कि बैंक के घाटी में चलने से इससे उभोगताओं में बैंक की प्रती विश्वास तूट रहा था जिसे बैंक को कई चुनातियों का सामना भी करना पड़ा राजी भारद्वाज ने आगे कहा कि 2018-19 की वित्यस थी विवरंड में 45 करोड 16,24,000 रुपए का घाटा था 2019-20 में ये घाटा कम होकर 40,33,27,924 हुआ हमने 5 करोड घाटा बैंक का कम किया 2020 और 2021 की वित्यस थी विवरंड में 3 करोड 46,05,643 रुपए का लाब अरजित किया गया था 2021-22 की वित्यस थी विवरंड में 87 करोड 53,779 रुपए के लाब पर बैंक आ चुका है उन्होंने कहा इस काम्याबी में बैंक के सभी अधिकारियों वो करमचारियों की मेहनत का नतीज़ा है आज हम 9 करोड के लाब में आ गए है केंदर सरकार की ओजनाओं का भी लाब जनता को दिया भारदौ आज ने कहा यूपी आई की अंतिम तिथी 15 जुलाई तक रखी गई है क्योंकि यूपी आई हमारी लिए एक बहुत बड़ा हत्यार है इसका अभी फाइनल ट्रायल चल रहा है और ये 15 जुलाई तक यूपी आई में आ जाएगा पुर्व करमचारियों की पैंचिन जारी करने की मांग को लेकर उन्हें कहा कि उनकी मांगों को भी सुलज़ाय जाएगा उनकी मांगे जाइस है जिने बैठक के माधियन से सुलज़ाय जाएगा पिछले कल हमारी बैलेंस शीट पब्लिश हुई थी और उसी के संबंद में हमने आज आप सब को ये कश्ट दिया था और मैंने थोड़ी सी तुलना की है कि दो हजार अठारा दिसंबर में मैंने अध्यक्ष के नाते दाइतों संबाला था और उस समय जो पहली बैलेंस शीट पब्लिश हुई थी दो हजार अठारा उन्निस की उसमें हमारा पंतालिस क्रोड सोला लाख चौतिस अजार नौसो सतावन रुपे का घाटा था और उसके बाद जो बैलेंस शीट फाइनल हुई है हमारी दो हजार उन्निस बीस की वो घाटा फिर कम होकर घाटा तो रहा वो लेकन वो घाटा कम होकर 40 करोड 33,27,204 रह गया यह हमारे संभालने के बाद की जो पहली बैलेंस शीट आई थी उसमें घाटा कम होकर क्रीब क्रीब पांच करोड की कमी घाटे में हमने की थी लेकिन उसके बाद जो हमारी 2020-21 की बैलेंस शीट फाइनल हुई उस बैलेंस शीट में मुझे ये कहते हुए बड़ा हर्श हो रहा है बड़ा संतोश हो रहा है कि हमारे इस संस्थान ने सबकी मेहनत से सभी अधिकारी करमचारियों हमारे डिरेक्टर साहिबान की सबकी मेहनत से हमने 3,44,5,723 रुपे का प्राफिट गें किया था 45 क्रोड पे घाटे पे हमने इसको संभाला था उसके देड़ वर्ष के बाद जो बैलेंस शीट फाइनल हुई है उसमें हमने 3,44,5,723 क्रोड का प्राफिट गें किया और जो इस बार की बैलेंस शीट है जो कल पबलिश हुई है 2021-2022 की इस बैलेंस शीट को पबलिश करने के बाद जो आपके साथ बात करते हुए मुझे बड़ा हर्ष भी हो रहा है पर्टिकुलर्ली कस्टमर्स का उनका धन्यवाद करता हूं कि जिन्हों ने हमारे अंदर विश्वास बनाए रखा और उसका नितिज़ा आज यह है जो कल बैलेंस शीट फाइनल हुई है उसमें इस संस्थान ने 87 करोड 53,76,779 करोड रुपे का प्राफिट गेंड किया है जो मुझे लगता है कि इस संस्थान की बहुत बड़ी उपलब्दी है इस संदर्भ में मैंने आज आज आपसे बात करने के लिए आपको कश्ट दिया था यूपी आई का फाइनल ट्राइल चल रहा है जी और मुझे लगा था कि अगर नेशनलाइजड बैंक को कंपीट करना है हलांकि हमारे बड़े कंस्टेंट्स हैं हमारी बड़ी रेजर्वेशन होती है